रोज़ाना एक ही तरीके की ऑमलेट खा खा के बोर हो गए ना तो चलिए आज बनाएँगे बनाएँगे बहुत ही टेस्टी और बहुत ही सिंपल तरीके से बनने वाली Spanish omelette, जो कि बच्चे तो इतने शौक से खाएँगे और बड़े भी खाएँगे। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं ये Spanish omelette, जो कि बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, एक इस पैन ले लेंगे और पैन में डाल देंगे 2 टेबलस्पून और, और इसके बाद मैंने एक आलू लिया है जिसको मैंने बारीक चॉप कर लिया है और ये ना बड़े साइज़ का आलू है, जो कि बड़े साइज़ का आलू होता है ना वो मैंने लिया है और इसको मैंने बिल्कुल फाइन चॉप किया है, बिल्कुल बारीक बारीक आपको इसको काटना है और इसको ऑयल में अच्छे से फ्राई करना है। तो देख लीजिएगा आप इस तरीके से ऑयल में अगर इसको आलू को हम फ्राई करते हैं ना तो एकदम से आलू ना सॉफ्ट हो जाता है और एकदम से ज़्यादा मतलब टाइम नहीं लगेगा। अगर आप बारीक काटेंगे तो बहुत ही जल्दी से ये गल जाएगा आलू आपका। तो हल्का हल्का इसको ऑयल में सौटे कर लेंगे हम। हर रोज़ वही ऑमलेट बना बना के हम लोग बोर हो जाते हैं, बच्चे भी कहते हैं मम्मा कुछ न्यू खाना है। तो अगर आपको न्यू खाना है तो आप ये वाली ऑमलेट ज़रूर ट्राई कर सकते हैं, ये बहुत ज़्यादा टेस्टी होती है। तो यहाँ पर मैंने एक मीडियम साइज़ का प्याज लिया है और उसको बिल्कुल बारीक चॉप कर लिया है और वो भी इसमें मैंने यहाँ पर डाल दिया है। तो अब आलू और प्याज इसको भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसमें डाल देंगे salt. टेस्ट के हिसाब से अपने salt डाल दें इसमें, ताकि salt से क्या होगा अगर हम यहाँ पर डाल देंगे तो हमारे आलू और प्याज थोड़े जल्दी गल जाएंगे। और ये मैंने हाफ़ टेबल स्पून लिया है ब्लैक पेपर, तो ये इसमें डाल देंगे, ये ज़रूर डालिएगा आप, इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है इसमें। और ये मतलब ज़रूरी है डालना ब्लैक पेपर, काली मिर्च का पाउडर ले लें आप, चाहे तो आप काली मिर्च ले लें, उसको भी आप पीस के और वो डाल सकते हैं। वैसे तो मैंने काली मिर्च का जो पाउडर होता है बना हुआ वही डाला है इसमें। तो देखिए मैंने थोड़ी देर ढक के रखा और ये देखिए बिल्कुल आराम से इस आलू और प्याज अच्छे से गल गए हमारे। तो यहाँ पर आप मीडियम फ्लेम ही रखेंगे, ज़्यादा हाई फ्लेम पे इसको नहीं पकाएंगे। तो हमारे आलू प्याज सब गल चुके थे, तो अब इसको हम एक पैन में निकाल लेंगे ताकि ये ठंडा हो जाए थोड़ा सा। और जब हम इसे यूज़ करेंगे तो इसे ठंडा ही करके यूज़ करेंगे, गरम गरम आप इसको या ना यूज़ करें। पहले हम इसे एक प्लेट में रख देंगे ठंडा होने के लिए थोड़ी देर। ठंड थोड़ी देर में ही एकदम से इसकी जैसे ही स्टीम निकलेगी और ये एकदम से ठंडा हो जाएगा, ज़्यादा टाइम नहीं लगता है इसमें। तो इसे हम साइड में रख देंगे थोड़ी देर के लिए ठंडा होने के लिए। अब मैंने यहाँ पर एक बाउल लिया है और मैंने लिए हैं 3 eggs. अब मैं 3 eggs को तोड़ लूँगी एक बाउल में।
चाहे तो आप अगर ज़्यादा बना रहे हैं तो आप ज़्यादा भी अंडे यूज़ कर सकते हैं। वैसे मैं तीन अंडे से बना रही हूँ तो तीन अंडे से बिल्कुल परफेक्ट बन गया था मेरा ऑमलेट। और इसमें थोड़ा सा salt ऐड कर देंगे हाफ़ टेबल स्पून के करीब, क्योंकि हमने पहले से आलू में भी हमने नमक डाला है तो यहाँ पर हम नमक का थोड़ा ध्यान रखेंगे और आधा ही चम्मच मैंने यहाँ पर ब्लैक पेपर डाला है इसमें। थोड़े से कटे हुए हरे धनिए के पत्ते ज़रूर डाल दें आप इसमें, बहुत अच्छे लगते हैं। और इसको मिक्स कर लेंगे अच्छे से। जब तक ये फ्लफ़ी नहीं हो जाए तब तक हम इसे मिक्स करेंगे बहुत अच्छी तरीके से, ताकि हमारे ऑमलेट एकदम फूला फूला और अच्छा सा बने। फोक से कर लें आप, फोक से भी बहुत अच्छी तरीके से ये फ्लफ़ी हो जाता है। तो यहाँ पर मैं थोड़ी सी इसमें रेड चिली डाल रही हूँ, लेकिन ये टोटली ऑप्शनल है। अगर आपको नहीं डालनी है तो आप नहीं डालें, क्योंकि Spanish omelette में रेड चिली नहीं डलती है। लेकिन मैंने अपने टेस्ट के हिसाब से थोड़ी सी डाल दी, क्योंकि मुझे थोड़ा सा इसमें मिर्ची कम लग रही थी, क्योंकि ब्लैक पेपर डाला है तो उसमें थोड़ी मिर्ची लाइट रहती है। तो मैंने अपने हिसाब से थोड़ी सी इसमें रेड चिली डाली है। तो अगर आप देख लें, अगर आपको डालना है तो डालें, बाकी आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। और यहाँ पर हमारे आलू जो थे, जो हमने ठंडा होने के लिए रखे थे और प्याज, वो बिल्कुल ठंडा हो गए हैं और eggs के अंदर हमने उसको मिक्स कर दिया है। तो आप ये ध्यान रखिएगा, जब आपके आलू और प्याज जो हमने रखे थे वो बिल्कुल ठंडे हो जाएँ, तभी हम अंडे में डालेंगे, नहीं तो अंडा हमारा ख़राब हो जाता है गर्म डालने से। तो बस देखिए अच्छे से मिक्स हो गया है। अब यहाँ पर हम फिर से पैन ले लेंगे और पैन में डाल देंगे 2tbsp oil डाल देंगे दोबारा से, क्योंकि हमें अभी अपना ऑमलेट पकाना है तो हम इसमें थोड़ा ऑयल और डाल रहे हैं। जैसे ही थोड़ा सा गर्म हो जाएगा हमारा ऑयल, तो इसमें हम अपना ये बैटर जो हमने बना के रखा था अपने ऑमलेट का, वो डाल देंगे। तो अभी क्या करेंगे, हम हाफ हाफ करके डालेंगे यहाँ पर। पहले हाफ डाल देंगे, थोड़ा सा उसको पकाएंगे, उसके बाद हाफ डालेंगे। तो बिल्कुल प्रॉपर डालना है आपको, हाफ डालना है और हाफ बचा लेना है। ध्यान से डालिएगा इसे, इस बिल्कुल आप आधा आधा डालें। देखिए मैंने आधा जो ऑमलेट का बैटर था वो अभी डाल दिया है और इसको थोड़ा सा मैं पकने दूंगी हल्का हल्का जैसे। और यहाँ पर आप ध्यान रखिएगा गैस की फ्लेम बिल्कुल लो ही रखेंगे, ज़्यादा हाई फ्लेम पे से नहीं पकाएंगे, नहीं तो नीचे से जल जाएगा। तो जैसे ही ये हल्का हल्का ऊपर से पकने लगेगा तो यहाँ पर हम इसमें ऐड कर देंगे मोज़रेला चीज़, क्योंकि चीज़ से ही इसका टेस्ट बहुत ज़्यादा अच्छा आता है और बच्चे तो बहुत ज़्यादा शौक से खाते हैं जब हम इसमें चीज़ डाल देते हैं। तो चीज़ ऐड कर देंगे हम यहाँ पर और उसके बाद इसके ऊपर जो हमारा बचा हुआ बैटर है वो डाल देंगे ऊपर से ऑमलेट के।
बस अब हम इसको अच्छे से फैला देंगे, इसके ऊपर एक लेयर लगा देंगे और इसको ढक के रख देंगे पाँच से दस मिनट के लिए लो फ्लेम पे। और यहाँ पर हम गैस की फ्लेम अपनी लो ही रखेंगे, गैस की फ्लेम हम हाई नहीं रखेंगे, नहीं तो हमारे जो egg है वो नीचे से जल जाता है। तो देखिए हमें पाँच दस पाँच मिनट ही हुए थे और ये egg हमारा अच्छे से नीचे से एक साइड से हो गया है। तो मैं क्या करूँगी, एक प्लेट ले लूँगी और उसको इस तरीके से फ्लिप कर दूँगी दूसरी साइड से, क्योंकि हमें दूसरी साइड से भी egg को पकाना है। तो देखिए मैंने इसको पलट के प्लेट पे रखा और यहाँ पर मैंने गैस अपना ऑफ़ ही कर दिया था, आप भी अपना गैस ऑफ़ कर दें और दोबारा से मैं दूसरी तरफ से इसे डाल के और गैस ऑन कर देंगे हम और इसको दोबारा से पकाएंगे दूसरी साइड से। तो इसे भी हम ढक देंगे थोड़ी देर के लिए ताकि हमारा egg पीछे से दूसरी साइड से भी पक जाए अच्छे से। तो देख लेंगे आप खोल के। तो देखिए हमारा egg एकदम से तैयार है खाने के लिए, बिल्कुल रेडी हो चुका है ये। अब हम इसे निकाल लेंगे एक प्लेट में। तो देखिए कितनी अच्छे तरीके से तैयार हुआ है, ना ही टूटा है बिल्कुल भी और बहुत ही अच्छे तरीके से फूला है ये और दोनों ही साइड से एकदम परफेक्टली पक चुका है ये और अंदर से भी बिल्कुल मतलब पक गया है, अंदर से बिल्कुल भी कच्चा नहीं है, चीज़ भी एकदम से इसका मेल्ट हो गया है और potatoes वगैरह बिल्कुल सब कुछ एकदम गल गए हैं, कोई भी इसमें कुछ भी कच्चा नहीं है। तो देखिए आप, आप ज़रूर बनाए बनाइएगा ये वाली omelette अपने बच्चों के लिए, बच्चे इतने शौक़ से खाएंगे देखिएगा और आपकी तारीफ़ तो ज़रूर ही करेंगे बच्चे जब ये वाली omelette खाएंगे तो कहेंगे मम्मा ये बहुत टेस्टी है। तो बच्चे क्योंकि बोर हो जाते हैं रोज़ाना एक ही नाश्ता खा खा के, अगर हम ये वाला नाश्ता बना के खिलाएंगे बच्चों को तो बच्चे खुश हो जाएंगे। देखिएगा आप ज़रूर बनाइएगा, बहुत टेस्टी है। मैं आपको ट्राई करके बता, बता रही हूँ, इसका टेस्ट भी बहुत ज़्यादा अच्छा है, बहुत ज़्यादा यमी है, बिल्कुल अलग टेस्ट आ रहा है इसका। तो आप ज़रूर ट्राई करिएगा और अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो मेरी वीडियो को तो लाइक ज़रूर ही कर देना और मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब करिएगा। तो रोज़ ही मैं आपके लिए हमेशा ऐसे ही अच्छी अच्छी वीडियोस लाऊंगी और मैं आपसे मिलूंगी अगली वीडियो में। तो देखिए कितनी अच्छी तरीके से बना है egg, एकदम परफेक्टली अंदर से गला हुआ, बिल्कुल टेस्टी, बहुत टेस्टी बना है।